सब्सक्राइब किजिए Chemistry सेर्जी चैनल को और पास्ट वाले बेल आइकन को दबा दीजिए Chemistry के हर एक वीडियो देखने के लिए हेलो स्ट्रेंट्स कैसे हूँ तो आज अपना जो टापिक है प्रिपरेशन ओफ इथर कंपाउंड इथर कंपाउंड प्रिपरेशन के लिए अपने पास दो मेथड़े फर्स्ट बाई विल्यम्शन सिंथेसिस एंड सेकेंड मेथड डी हाइड्रेशन ओफ आलकाहुल तो पहल प्रिपेर कैसे करते हैं अलकोहुल में से तो आलकोहुल यानि आऊ-ठो ब्रियक्शन औघो सोडियम मेटल इंद रोल हों कि अल्कॉक्साइड सेकंड स्टेप तो जो सोडियम अल्कॉक्साइड उनके अंदर आपको हेलो आलकेन कंपाउंड एड़ करने हैं तो यहां पर हम लोग ले लेते आर डेश एक्स तो दोनों के बीच में रियेक्शन होगा नुक्लियोफाइल एंटर होगा यानी आर एक्स माइनस एक्स अलकाइल ग्रूप आर ऑक्सीजन के साथ बॉंड बनाएगा आर ओ आर डेश पर हो गया इथर कंपाउंड तो बस है कॉमन सा एक रियेक्शन है इथर कंपाउंड के लिए हम लोग एसे रियेक्शन लिख सकते कुछ एक्जाम्पल एक्जाम्पल नंबर होगा के मानलों सी एस्थ्री ओ एच प्लस एन है तापको प्रोड़क्ट देगा सी एस्थ्री ओ एन है सोडियम मिठोक्साइड सोडियम मिठोक्साइड माइनस हाइड्रोजन गेस रिलेज होगा यहांपे भी माइनस हाइड्रोजन यहांपे मैं एड़ कर रहा हूं लिएजफ्री ओस्तियंठ टुप आई इत्तायल आउडाइड बाइप्रोड़क्ट होगा सोडियम आउडाइड एन है प्लस जो इधर मिलेगा जिस्थ्री ओ फो च टू सी एज्ट टू सी एस्ट्री ओ सी एज्ट्री ओ तू सी यानी एक अंसीमेंट्रीकल इथर मिलेगा व नंबर ऑफ कार्बन जो अलकायल ग्रूप है वो डिफ्रेंट है एक मित यहां पे इथाल यह दो कर्बन तो अंसिमेट्रिकल एथर बना अंसिमेट्रिकल इथर का नेम क्या लिखेगे तो पहले लिखे एथाइल आलफाबेटेकली फिल मिताइल और लास्ट में अब गया अपन OH sodium metal minus hydrogen any same reaction sodium oxygen के पास C CS3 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 oh and now methyl iodide CS3 I release over na I plus as it is tertiary butyl oh oh CS3 तो यह हो गया अपना एक और कमपाउं यहां पर नेम कैसे लिखे तो वन तू थ्री तू मीथोक्सी और तू मीथाइल तू मीथोक्सी तू मीथाइल प्रोपेन तो यह हो गया एक अनदर प्रिपरेशन ओफ एथर तो पहला प्रोसेस था भाई विल्यम सन सिंथेसिस विल सिंथेसिस के अंदर सोडियम अलकॉक्साइड उनके अंदर हेलो आलकील एडिशन करना यानि आपका इथर कंपाउंड बन जाएगा प्रिपरेशन जो रियेक्शन है उस है के लिए बाई डी हाइड्रेशन ओफ आल्कॉहल आलकॉल को डी हैड्रेट करना है और हमें पता है क को डी हाइड्रेट करने के लिए कि कौंसे रियेजंट यूज但 करते है तो बाई अपिछ बंदी हाइड्रेशन रियेक्शन के लिए आपके fiscal का पासांसां जल्फियॉरिक और रिया जैसे है CH3 CH2OH CH3 CH2OH दोनों के अंदर इथेनोल बट यहां पर जो रियेक्शन कंडिशन है वो एक में पाट है कि रियेक्शन कंडिशन के अंदर आप लोगों ने लिया अगर अगर आप लोग गरम करते हो तो दोनों में बाइप्रोड़क्ट दोनों में जो में प्रोड़क्ट है वो डिफरेंट डिफरेंड विलेगे यहां पर क्या होगा वाटव मुलेक्फट रिलीज होगा वो एच अघर ज्याँदा टेंपरेचर है हाइर टेंपरेचर पर रियेक्शन किया इथिनल है कि तो ओब ऐच और यह कार्बन पेशे हाइड्रोजान यानि वाट्टर मुलेक्फिक्वल रिलीज बाकि यहां पर higher temperature और excess amount concentrate sulfuric acid होगा तो आपको alkyne यानि ethyne product देगा बट हमें बनाना है ether तो ether के लिए temperature 413 Kelvin lower temperature और proper amount of sulfuric acid तो यहाँ पे कुछ SA reaction होगी CH3 CH2OH plus second molecule दोनों के बीच में reaction होके water molecules पूरा release होगा यानि बाकी क्या बच्चा CH3 CH2O CH2 CH3 CH3 CH2 CH3 यानि symmetrical ether हुआ और symmetrical ether कोंसा नेम बनाय गाई तो दोनों साइड इथाइल ग्रूप है टू ताइम्स यानि डाइए इथाइल इथाइल इथाइब और प्लस वाटर बाइप्रोड़क्ट वाटर कोंनामे डाइथाल इथाइब आयो पेसे ने रिटोक्सी इथेज्टेयोगी प्रेपरेशन ओफर एठाइब एटो प्रोसेस्ट्विल्यम्स श्थेसी अंड दिधरेश्चन अफ़acha स्माइल